नमस्कार दोस्तों, only GS MasterClass में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो नोबेल पुरस्कार 2023 के अंतर्गत सारे महत्वपूर्ण बिंदु और सभी महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि एग्जाम में पूछे जा सकते हैं उनको हम यहाँ पर बहुत ही कम समय में डिस्कस करेंगे। पूरा वीडियो ध्यान से देखिए, इसके बाद आपको नोबेल पुरस्कार से संबंधित कहीं कुछ और पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, सारे तथ्य बिल्कुल आपको रट जाएंगे, यकीन मानिए। सबसे पहले आप ये समझिए कि नोबेल पुरस्कारों के लिए जो घोषणा होती है अक्टूबर में होती है और ये पुरस्कार दिसंबर में प्रदान किए जाते हैं। क्यों ऐसा क्यों होता है कि अक्टूबर में घोषणा होती है, दिसंबर में प्रदान क्यों किए जाते हैं? क्योंकि अक्टूबर में जो नोबेल पुरस्कार के संस्थापक हैं अल्फ्रेड नोबेल, ये स्वीडन के महान वैज्ञानिक थे, उनका जन्म हुआ था अक्टूबर में, 21 अक्टूबर 1833 में उनका जन्म होता है। कहाँ पर? स्वीडन में। डेथ होती है 10 दिसंबर 1896, कहाँ पर? इटली में। यही वजह है कि अक्टूबर में प्रतिवर्ष ये जो पुरस्कार हैं इनकी घोषणा हो जाती है और 10 दिसंबर को यानी कि अल्फ्रेड नोबेल की जो पुण्यतिथि है उसी अवसर पर स्टॉकहोम ओस्लो में ये पुरस्कार वितरित किए जाते हैं, प्रदान किए जाते हैं। ठीक है। अच्छा, ये जो पैसा आया था अल्फ्रेड नोबेल के पास कहाँ से आया था? उनके महान आविष्कार डायनामाइट की वजह से। अब ये आविष्कार महान भले ही कहा जाए लेकिन बड़ा ही विध्वंसकारी था और अक्सर अपने इसी आविष्कार की वजह से अल्फ्रेड नोबेल काफ़ी विचलित रहते थे कि उन्होंने क्या बना दिया। फिलहाल यहीं से जो पैसा आया और उस पे जो ब्याज मिलता है उसी से ये पुरस्कार प्रतिवर्ष प्रदान किए जाते हैं। पहली बार नोबेल पुरस्कार कब दिए गए थे? 1901 में दिए गए थे। और देखो, नोबेल पुरस्कार कुल 6 क्षेत्रों में प्रदान किए जाते हैं। पहले जो पुरस्कार थे केवल 5 क्षेत्रों में थे, लेकिन अर्थशास्त्र यानी कि इकोनॉमिक्स के क्षेत्र में 1968 से यह पुरस्कार प्रदान किए जाते हैं। 1968 में अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिए जाएंगे, ये घोषणा की गई। पहली बार अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार दिया गया था 1969 में। ठीक है, तो कौन-कौन से यहाँ पर क्षेत्र हैं? जैसे कि सबसे पहले तो चिकित्सा Medicine, उसके बाद भौतिकी Physics, रसायन Chemistry, साहित्य Literature, अर्थशास्त्र इकोनॉमिक्स, शांति Peace। अब ध्यान दीजिएगा यहाँ पर कि जो शांति के लिए नोबेल पुरस्कार होता है उसको छोड़कर बाकी सभी चिकित्सा, भौतिकी, रसायन, साहित्य और अर्थशास्त्र, ये सभी पुरस्कार जो हैं वो स्वीडन संस्थानों द्वारा प्रदान किए जाते हैं। लेकिन शांति का जो, जो, का जो नोबेल पुरस्कार है ये नॉर्वे में प्रदान किया जाता है। ठीक है, तो सबसे कम उम्र की नोबेल पुरस्कार विजेता, ये प्रश्न भी इंपॉर्टेंट हो सकता है। सबसे कम उम्र की नोबेल पुरस्कार विजेता कौन है? मलाला यूसुफजई। 2014 में ये पुरस्कार उनको संयुक्त रूप से भारत के कैलाश सत्यार्थी और पाकिस्तान की मलाला यूसुफजई को दिया गया था। तब मलाला जी की जो आयु थी मात्र 17 वर्ष थी। सबसे अधिक उम्र के नोबेल पुरस्कार विजेता कौन है? इनका नाम है जॉन गुड एनफ। सत्तानवे वर्ष की अवस्था में इनको ये पुरस्कार मिला। वर्तमान में अब ये दुनिया में नहीं है, इनका निधन हो चुका है। रसायन के क्षेत्र में इनको ये पुरस्कार दिया गया था। इनको father of lithium ion battery भी कहा जाता है। ध्यान दीजिएगा कि नोबेल पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय कौन है? रविन्द्रनाथ टैगोर। 1913 में उनकी जो कृति है गीतांजलि के लिए यह पुरस्कार उनको प्रदान किया गया। अगर प्रश्न ये आएगा कि नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाली पहली भारतीय महिला कौन है, तो ये है मदर टेरेसा। शांति का नोबेल पुरस्कार मिला 1979 में। अच्छा, नोबेल प्राप्त करने वाले सबसे आखिरी भारतीय अभी तक हैं 2019 में अभिजीत बनर्जी अर्थशास्त्र के क्षेत्र में। तो ये सारे पॉइंट्स इंपॉर्टेंट हैं जो कि अर्थशास्त्र के इतिहास को बताते हैं और सभी को पता होने चाहिए। देखो फ्रेंड्स, पुरस्कार में क्या मिलता है? तो पुरस्कारों में 11 मिलियन स्वीडिश क्रोनर, यानी कि अगर उसको बदलें डॉलर में तो 1 मिलियन अमेरिकी डॉलर में बनेगा, या 10 लाख डॉलर, 1 मिलियन बराबर 10 लाख डॉलर का नगद पुरस्कार दिया जाता है। प्रत्येक नोबेल पुरस्कार विजेता को एक स्वर्ण पदक मिलता है, एक डिप्लोमा मिलता है और मौद्रिक पुरस्कार जो कि 1 मिलियन अमेरिकी डॉलर होता है। इसे स्वीडिश क्रोनर में बदलेंगे तो 11 मिलियन स्वीडिश क्रोनर में ये बदल जाएगा। ठीक है। अच्छा, नोबेल पुरस्कार जो होते हैं ना, ये मरणोपरांत नहीं दिए जाते हैं, ये बात आप लोग बिल्कुल ध्यान दीजिएगा। साझा रूप से अधिकतम 3 लोगों को ही यह पुरस्कार प्रदान किया जाता है। तो सारे पॉइंट्स इंपॉर्टेंट हैं, आपको पता होने चाहिए। चलिए अब शुरू करते हैं एमसीक्यूज। पहला प्रश्न होगा, अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2023 किसे प्रदान किया गया? तो फ्रेंड्स, अर्थशास्त्र के क्षेत्र में जो नोबेल पुरस्कार है 2023, ये प्रदान किया गया है क्लाउडिया गोल्डिन को। ये हैं Claudia Goldin. Royal Swedish Academy of Sciences ने अर्थशास्त्र के लिए नोबेल पुरस्कार 2023 का ऐलान कर दिया है। तो अल्फ्रेड नोबेल की स्मृति में 2023 के स्वेरिक्स रिक्स बैंक पुरस्कार क्लाउडिया गोल्डिन को देने का फैसला लिया गया है। देखो, ये जो अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार होता है ना, इसका एक नाम स्वेरिक्स रिक्स बैंक पुरस्कार भी होता है, ध्यान देना इस पर, ठीक है। हो सकता है कभी पूछ लिया जाए तो आप कंफ्यूज हो जाओ, कंफ्यूज मत होना। देखो फ्रेंड्स, ये जो क्लाउडिया गोल्डिन है। गोल्डिन मतलब सोना, सोना जुड़ता है किससे? अर्थशास्त्र से। तो समझ लेना कि अगर यहाँ पर बात करेंगे इकोनॉमिक्स के क्षेत्र में नोबेल प्राइज के बारे में तो गोल्डन को मिला, इतना याद रखना। गोल्डन मतलब सोना, ठीक है। तो क्यों मिला? उन्हें महिलाओं के श्रम बाजार के परिणामों के बारे में हमारी समझ को उन्नत या विकसित करने के लिए यह सम्मान प्रदान किया गया है। ध्यान दो कि Royal Swedish Academy of Sciences ने पिछले साल अर्थशास्त्र का जो नोबेल था वो तीन लोगों को दिया था। इनका नाम था Ben S Bernanke, Douglas W Diamond और फिलिप एच डायबिग, ठीक है। क्यों दिया गया था? इन्हें बैंकों और वित्तीय संकटों पर शोध के लिए सम्मानित किया गया था। तो ये तीन नाम कब के हैं? 2022 के हैं। इस साल ये पुरस्कार केवल एक व्यक्ति को दिया गया है और ये हैं Claudia Goldin. Claudia Goldin American हैं और वर्तमान में हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर हैं। तो इतने फैक्ट आपको पता होने चाहिए। आगे बढ़ते हैं। अब है कि शांति का नोबेल पुरस्कार किसे प्रदान करने की घोषणा हुई। देखो फ्रेंड्स, इस वर्ष का जो शांति का नोबेल पुरस्कार है निश्चित रूप से आप लोगों के मन में ये जोश भर सकता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये एक ऐसी महिला है जिन्हें एक सौ चौवन कोड़ों की सज़ा भी सुनाई गई है। वर्तमान में ये ईरान की जेल में है। महिला अधिकारों के लिए, मानवाधिकारों के लिए ये संघर्ष कर रही हैं। काफ़ी पढ़ी लिखी हैं। नरगिस भौतिकी में डिग्री रखती हैं, एक इंजीनियर हैं, लेकिन फिर भी एक सुधारवादी लेखक हैं, सुधार करना चाहती हैं, समाज सुधार करना चाहती हैं, महिलाओं को उनका हक दिलाना चाहती हैं। अब सरकार इनसे खफा है। सरकार ने इनको, मतलब ईरान की सरकार ने इनको जो है कैद में रखा हुआ है और फिलहाल इनको पता है कि पुरस्कार जब इनको मिल जाएगा उसके बाद वो लोग इनको फिर जेल में डाल देंगे। गूगल सर्च करके देखिएगा, इनके संघर्ष की कहानी आप लोगों की आंखें भर आएंगी। लेकिन फिर भी कहते हैं ना, संघर्ष जीवन है। इन्होंने अपने टारगेट को नहीं छोड़ा और शांति का नोबेल पुरस्कार 2023 जीत लिया है नरगिस मोहम्मदी ने। कहाँ की हैं? ईरान की हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2023 किसे प्रदान किया गया? तो दोस्तों साहित्य के क्षेत्र में जो नोबेल पुरस्कार है वो भी सिर्फ एक व्यक्ति हैं जिनका नाम है जान फासे, इनको प्रदान किया गया। जान फासे कहाँ के हैं? तो याद रखिएगा जान फासे जो हैं ये नॉर्वे के के राइटर हैं और इनकी जो लेखन शैली है वो सर्वथा अलग है। देखो साहित्य का जो नोबेल पुरस्कार था ना, ये 2021 वाला मिला था अब्दुल रज्जाक गुरना को, 2022 वाला मिला एनी एर्नाक्स को और 2023 का किसको मिल गया है? जान फासे को। जान फासे नॉर्वे के लेखक हैं। जिस शैली में वो उपन्यास लिखते हैं उसका नाम है फासे मिनिमलिज्म।
उनकी शैली की विशेषता सरल, न्यूनतम और मार्मिक संवाद है। उनकी तुलना सैमुअल बेकेट, हेरोल्ड पिंटर जैसे साहित्यिक दिग्गजों से की जाती है। सैमुअल बेकेट और हेरोल्ड पिंटर को पहले ही साहित्य का नोबेल मिल चुका है। फांसे की जो उल्लेखनीय कृतियां हैं उनके नाम है a new name, I am the wind, Melancholy, boat house और द डेड डॉग्स। ये कुछ किताबें हैं उनकी। ठीक है, तो याद रखिएगा कि साहित्य के क्षेत्र में जो नोबेल पुरस्कार है वो मिला है जान फासे को। नेक्स्ट है कि वो वैज्ञानिक जिन्हें रसायन विज्ञान के नोबेल पुरस्कार 2023 के लिए संयुक्त रूप से चुना गया है। रसायन विज्ञान का जो नोबेल पुरस्कार है ये दिया गया है मौंगी लुइस और एलेक्सी को। बस ऐसे याद रखो, मौंगी लुइस एलेक्सी। सही जवाब ऑप्शन डी है। पूरा नाम होगा Moungi G Bawendi, Louis Brus, Alexei I Ekimov. ठीक है, ये तीनों दिग्गज हैं जिन्होंने 2023 का रसायन विज्ञान का नोबेल पुरस्कार जीता हुआ है। ठीक है, तो Royal Swedish Academy of Sciences ने रसायन विज्ञान में 2023 का जो नोबेल है Moungi G Bawendi, Louis E Brus और एलेक्सी आई एकिमो को देने का फैसला किया है। क्यों? क्योंकि इन लोगों को यह पुरस्कार क्वांटम डॉट्स की खोज और संश्लेषण के लिए प्रदान किया गया है। क्वांटम डॉट्स की खोज और संश्लेषण के लिए। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, हाल ही में पियरे, फरेंक और एनी को किस क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार देने की घोषणा हुई? सही जवाब है इसका भौतिकी। ठीक है, भौतिकी के क्षेत्र में पियरे, फरेंक और एनी को एक साथ सम्मानित किया गया है नोबेल प्राइज 2023 से। इनके पूरे नाम है पियरे एगोस्टिनी, फेरेंक क्रास्ज और एनी हल हुइलियर। ठीक है, तो Royal Swedish Academy of Sciences ने भौतिक विज्ञान में 2023 का नोबेल पुरस्कार पियरे एगोस्टिनी, फेरेंक क्रास्ज और एनी एल हुलियर को देने का निर्णय लिया है। क्या काम किया इन्होंने? देखो फ्रेंड्स, विभाजित सेकेंड, सेकेंड तो छोटा होता ही है, उसको विभाजित कर दो तो विभाजित सेकेंड के सबसे छोटे हिस्से में परमाणुओं को देखने के लिए तीनों वैज्ञानिकों को भौतिकी का नोबेल प्रदान किया गया है। थोड़ा सा जान लेते हैं, जैसे कि पियरे एगोस्टिनी अमेरिका की ओहियो स्टेट यूनिवर्सिटी, जर्मनी में Max Planck Institute of Quantum Optics और म्यूनिक के लुडविग मैक्स मिलियन विश्वविद्यालय से संबंध रखने वाले फ्रैंक क्रास और स्वीडन के लुंड विश्वविद्यालय की एनी एल हुइलियर को यह पुरस्कार प्रदान किया जाएगा। तो ये इनका बैकग्राउंड है, कहाँ पर ये लोग काम कर रहे हैं। और देखो, ये आज का अंतिम प्रश्न होगा, कैटलिन कारिको और ड्रू विस्मैन को किस क्षेत्र में 2023 का नोबेल प्रदान किया गया? तो फ्रेंड्स, 2023 का नोबेल पुरस्कार कैटलिन कारिको और ड्रू वीसमैन को दिया गया है। किस क्षेत्र में? मेडिकल के क्षेत्र में, यानी कि चिकित्सा। ऑप्शन ए करेक्ट है। क्यों दिया गया? दोनों वैज्ञानिकों को यह पुरस्कार कोविड नाइन्टीन के खिलाफ उनकी खोज के लिए दिया गया है। देखो फ्रेंड्स, इन्हें न्यूक्लियोसाइड बेस संशोधनों से संबंधित उनकी खोजों के लिए यह सम्मान प्रदान किया गया है। इस खोज की वजह से कोरोना वायरस यानी कि कोविड नाइन्टीन के खिलाफ प्रभावी जो एम आर एन ए टीके बने थे उसके विकास में मदद मिली। नोबेल समिति के सचिव थॉमस पर्लमैन ने करोलिंस्का संस्थान में विजेताओं की घोषणा की है। तो कैटलिन कारिको एक हंगेरियन अमेरिकी वैज्ञानिक हैं और ड्रू वीसमैन अमेरिकन साइंटिस्ट हैं। तो ये इनका नेटिव हो गया। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको सारे फैक्ट जो है अच्छे से समझ में आ गए होंगे। अब बात है कि इनको याद कैसे रखा जाए, तो दो तरीका है। पहला तो ये है कि आप वीडियोज़ को कम से कम तीन बार देखें, आपको सारे फैक्ट रट जाएंगे। नहीं तो आप यहाँ पर जो चीज़ें आपको दिख रही हैं इसका एक स्क्रीनशॉट ले लें, ठीक है। और इस स्क्रीनशॉट में क्या करना है आपको कि जो चीज़ें मैं आपको बता रहा हूँ इसको पाँच बार देख कर लिखिए रफ कॉपी पे, फिर दस बार बिना देखे लिखिए, ठीक है। इसके बाद ये फैक्ट आपको बिल्कुल रट जाएंगे, कभी भी भूलेंगे नहीं। सबसे सबसे जो है सरल तरीका मैं आपको बता रहा हूँ, इससे सरल तरीका और कुछ नहीं होता है। आपका दिमाग ही सारे ट्रिक खुद ही बना लेगा। जब आप लिखोगे पांच बार ना, आपके दिमाग में सारे फैक्ट बिल्कुल रट जाएंगे। तो एक बार मैं पढ़ देता हूँ। जैसे कि चिकित्सा के क्षेत्र में Nobel Prize 2023 दिया गया कैटलिन कारिको और ड्रू वीसमैन को। भौतिकी के क्षेत्र में पियरे फरेंक और ऐनी को। रसायन के क्षेत्र में मौंगी लुईस और एलेक्सी को। साहित्य का नोबेल 2023 मिला जान फांसे को। शांति का नोबेल प्राइज मिला 2023 नरगिस मोहम्मदी को और अर्थशास्त्र का क्लाउडिया गोल्डिन को। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.